खुश आमदीद आप सबका हमारे चैनल sabj garden में। आज मैं करने वाली हूँ एक छोटी सी harvesting और harvesting की शुरुआत मैं करूँगी सेम से। आप यहाँ जो देख रहे हैं ये है सेम का पौधा और ये एक बहुत ही छोटे से ग्रो बैग में लगा हुआ है, लेकिन इसमें बहुत सारे फ्रूटिंग भी हुए थे जिसे मैंने कई बार हार्वेस्ट भी कर लिया है। हालांकि पौधे को ज़्यादा इसकी लेंथ नहीं है, पौधा ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ है। I don't know why, क्योंकि जो मिट्टी है वो एक ग्रो बैग में रखी हुई है और इतना काफ़ी है कि एक पौधा बड़ा हो सके, लेकिन फिर भी ये इतना ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ है। हो सकता है कि यहाँ पर ज़्यादा धूप नहीं आती थी, इसी वजह से ये पौधा ज़्यादा नहीं बढ़ा। हालांकि इसमें फ्रूटिंग हुए थे और दो तीन बार मैंने इससे harvesting भी ले ली है। अब ये मैं लास्ट harvesting ले रही हूँ क्योंकि गर्मी का मौसम आ रहा है और जाड़े का मौसम जा रहा है, तो इसलिए जाड़े की जो सब्जियां हैं वो गर्मी के मौसम में नहीं होंगी, तो इसलिए जाड़े के मौसम के जितने भी पौधे हैं उतने मैं हटा दूंगी। और सेम में थोड़े कीड़े भी लग गए थे, आप यहाँ देख सकते हैं कि सेम में एक सेम में बहुत सारे कीड़े लगे हुए हैं, तो ये भी एक रीज़न है पौधे को हटाने का। हालांकि जो पौधा होता है सेम का, जाड़े के मौसम में वो फ्रूटिंग तो देता है, लेकिन अगर आप उसे रखना चाहें तो दो तीन साल तक पौधे को रख सकते हैं, क्योंकि जैसे ही फिर जाड़े का मौसम आएगा तो ये फिर से दोबारा फ्रूटिंग करने लगेगी और इससे आपको सेम मिलने लगेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप जाड़े के मौसम में नए पौधे लगाएं तो आप पौधे को हटा दें। अभी मैं इस पौधे को हटा दूंगी क्योंकि मैं छत पर ही gardening करती हूँ और इतना ज़्यादा मेरे पास मिट्टी नहीं है कि इस पौधे को मैं रहने दूँ और दूसरी मिट्टी में मैं दूसरे पौधे लगाऊँ, तो इतनी ज़्यादा तो मिट्टी है नहीं और किचन वेस्ट वगैरह का ही इस्तेमाल करते हुए मैं gardening करती हूँ। तो देख सकते हैं कि ये इसी ग्रो बैग में लगा हुआ है और अब मैं इस पौधे को हटा दूँगी क्योंकि मैंने इसे harvesting ले ली है और अब इस पौधे को हटाकर इतना मुझे सेम मिल चुका है। अब इस पौधे को हटाकर मैं दूसरे पौधे इसमें लगा दूँगी, लेकिन पौधे लगाने से पहले मुझे मिट्टी को सही करना पड़ेगा क्योंकि उसमें खाद वगैरह देना है। अब मैं हार्वेस्ट कर रही हूँ टमाटर, और टमाटर कई पॉट में मेरे लगे हुए हैं और ये जो आप देख रहे हैं वो एक ही पॉट में लगी हुई है, बहुत ही कम मिट्टी में लगी हुई है। मीन्स कि मैंने पहले किचन वेस्ट दिया था और उस उसके ऊपर से थोड़ी सी लेयर मैंने मिट्टी की दे दी थी और उसमें मैंने लगा दिए थे बैगन के पौधे को। लेकिन ये जो टमाटर का पौधा है खुद ब खुद उग आया है और इसी पॉट में लगी हुई है प्याज। और अब ये जो टमाटर है वो थोड़े पक गए हैं, हालांकि इसकी जो स्किन है वो अभी भी थोड़े से कड़े हैं, लेकिन हो सकता है कि धूप की वजह से पक गया हो।
लेकिन इसे भी मैं हार्वेस्ट कर लूँगी। अब बारी है दूसरे पॉट के टमाटर की। दूसरे जो पॉट में आप ये देख रहे हैं टमाटर का पौधा, इस पॉट में मैंने लगाए थे मेथी के पौधे को और मेथी साग जब मैंने हार्वेस्ट किया था उसके साथ साथ बहुत सारे टमाटर के पौधे भी खुद ब खुद उगाए थे। मैंने उन्हें नहीं छोड़ा आ, मैंने उन्हें नहीं हटाया था, बल्कि उसे ऐसे ही छोड़ दिया था। और अब ये पौधे काफ़ी बड़े हो गए हैं और इसमें काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग भी मुझे मिल रही है। तो अगर मैं उस वक्त टमाटर के पौधे को हटा देती तो शायद आज मुझे इतने सारे फल नहीं मिलते। तो इसमें से बहुत सारे टमाटर भी अब पक गए हैं और harvesting भी बहुत अच्छी खासी हो रही है। और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने इतने टमाटर तोड़े हैं, अभी और भी बहुत सारे टमाटर हैं। तो टमाटर की मैं बात करूँ तो टमाटर आप साल भर लगा सकते हैं, लेकिन इसे ज़्यादा धूप पसंद नहीं है। अगर आप गर्मी के मौसम में भी टमाटर लेना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपको टमाटर मिले तो आप अभी टमाटर के पौधे लगा सकते हैं, लेकिन उन्हें गर्मी के मौसम में जो हाई टेम्परेचर होता है ये इतना ज़्यादा पसंद नहीं होता। तो मेक श्योर कि इसे इतना हाई टेम्परेचर ना मिले और इसे हल्की धूप मिले। जिस तरह से जाड़े के मौसम का धूप हल्का होता है उस तरह से मिले तो इसकी जो फ्रूटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से हो सकेगी। और दूसरा ये कि इसके जो पौधे होते हैं किसी भी मिट्टी में उगाते हैं और फ्रूटिंग भी देने लगते हैं, बशर्ते कि उस मिट्टी में इम्पॉर्टेंट और एसेंशियल जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो टमाटर के पौधे को चाहिए होते हैं न्यूट्रिएंट्स, वो न्यूट्रिएंट्स मौजूद हों। अगर आपको लगता है कि मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स नहीं है या फिर सिर्फ खाली मिट्टी है, तो आप क्या करें कि उसमें अपना किचन वेस्ट मिक्स करना शुरू कर दें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके पौधे की जो फ्रूटिंग है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और अगर आपके पास इतना वक्त नहीं है कि आप खाद खरीद सकें या फिर आप गोबर की खाद बना सकें, तो आप अपनी किचन वेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। वरना इस पौधे के लिए सिर्फ जो गोबर की खाद होती है वो काफ़ी होती है। और मैं किचन वेस्ट के साथ साथ गोबर की खाद का भी इस्तेमाल करती हूँ, जो कि मैं घर पर ही बनाती हूँ गोबर की खाद, और मुझे काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट भी इससे देखने को मिलता है। और ये जो पौधा है ये मैंने जब मेथी का साग लगाया था जाड़े में तो उसी के साथ साथ उगाया था, तो अब मुझे इससे फ्रूटिंग मिल रही है। अब मैं चाहती हूँ कि मैं गर्मियों में भी टमाटर हार्वेस्ट करूँ, तो इसके लिए मैं अब नए पौधे को लगाऊँगी।
ये जो टमाटर का पौधा है, सिर्फ एक पौधे से मुझे harvesting नहीं मिल रही है, बल्कि बहुत सारे मैंने पौधे लगाए हुए हैं। कुछ पौधे खुद ब खुद उगाए हैं, कुछ पौधों को मैंने लगाया है। तो जो मैं टमाटर हार्वेस्ट कर रही हूँ उसमें दो वैरायटी मुझे देखने को मिली, एक गोल वाली और एक थोड़ी सी गोल से हल्की सी लंबी। इस तरह के टमाटर मुझे देखने को मिले। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो है टमाटर, ये गोल नहीं है बल्कि थोड़ी सी लंबी है, ये भी हल्की सी लंबी है, पूरी तरह से गोल नहीं है। तो इस तरह के दो तरह के टमाटर मुझे अपने पॉट से मिल रहे हैं। अब मैंने जब टमाटर हार्वेस्ट कर लिया है तो यहाँ पर एक पॉट मैं खाली कर दूँगी, क्योंकि गर्मी के मौसम की सब्ज़ियाँ मुझे लगानी है और इसके लिए मुझे पॉट भी तैयार करनी है। और जो पॉट है वो है मछली के पेटी, जिसे मैंने हाफ करके दो gamle मैंने बनाए थे और हर gamle में मैंने कुछ ना कुछ लगाया हुआ था। ये जो आप देख रहे हैं ये है मटर का पौधा, जो कि अब harvesting नहीं दे रहा है क्योंकि ये harvesting दे चुका है और इससे मैंने harvesting बहुत सारा लिया भी है। तो ये भी एक छोटे से पॉट में लगा हुआ है। अब इसमें से चूँकि harvesting नहीं मिलेगी, पौधे भी सूख गए हैं, तो इसे मैं यहाँ से हटा दूँगी। और इसमें से जो मटर मुझे मिले थे इतने काफ़ी मिले थे जिससे कि मैं किचन में यूज़ कर सकूँ। और ये भी काफ़ी छोटे पॉट में ही लगा हुआ है। और इस मटर के पौधे को मैंने कैसे लगाया था, जो आटा चावल का दुकान होता है वहाँ से मैंने हरे मटर मंगवाए थे और उसी हरे मटर का यूज़ करते हुए मैंने इसमें लगा दिया था। कुछ गार्डनर क्या करते हैं कि वो बीज वाले दुकान से जहाँ पर मिलते हैं फूलों के बीज, सब्जियों के बीज, वहाँ से मटर के बीज लेकर आते हैं। तो वो भी अच्छा है क्योंकि कोई कोई हाइब्रिड बीज होता है तो उससे अच्छी खासी हमें मिलती है harvesting. लेकिन मैंने दुकान से हरा मटर मंगवाया था और उसी में से कुछ मटर को मैंने यहाँ पर बो दिया था और पौधे उगाए थे और मुझे मिल गए थे बहुत सारे harvesting. तो अब इस पॉट को मैं खाली करने वाली हूँ और इस पॉट में भी जो मिट्टी है, चूँकि इसकी मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो गई है मटर आ, के पौधे लगाने के बाद, तो अब इसे मैं मटर के पौधे को हटाकर इसमें मैं गोबर की खाद मिक्स कर दूँगी या फिर किचन वेस्ट मिक्स कर दूँगी। ऊपर से फिर से मिट्टी को मैं डाल दूँगी, तो जिससे कि ये पॉट तैयार हो जाएगा दूसरे पौधे को लगाने के लिए। इस तरह से मैंने इसमें मिट्टी भरा था, नीचे मैंने किचन वेस्ट दिया था जो कि अब डिकम्पोज पूरी तरह से हो गया है। अब नए पौधे लगाने के लिए मुझे इसमें गोबर की खाद मिलानी पड़ेगी या फिर से किचन वेस्ट मिलाना पड़ेगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर अपना पॉट तैयार कर लिया है और इसमें अब बाकी है मुझे मिलाना, जो खाद होता है वो मिलाना बाकी है।
तो कुछ पौधों में अभी भी टमाटर लगे हुए हैं और अभी उन्हें पकने में अभी टाइम है, तो इसे मैं एज इट इज़ छोड़ दूँगी। तो आज की ये रही एक छोटी सी harvesting जो कि मैंने अपने छत से हार्वेस्ट किया है। आज मुझे मिले हैं सेम और आज मुझे मिले हैं टमाटर। और इस तरह से कुछ ना कुछ मुझे मेरे टेरेस से और सब्जियां मिलती रहती हैं जो मैं अपने किचन में इस्तेमाल करती रहती हूँ। तो यहाँ पर मैं दिखा देती हूँ, यहाँ पर मुझे मिले हैं इतने टमाटर और इतने सेम। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट gardening में। शुक्रिया।